ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मिथुन यानी कि जेमिनाई के लिए अत्यंत विशेष वीडियो है, क्योंकि ये वीडियो है आने वाले महीने यानी कि अक्टूबर 2024 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा अक्टूबर का महीना मिथुन के लिए? जो मेरा मासिक राशिफल होता है वो प्रमुखतः जीवन की विशेष चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students और सेहत। और इसके साथ ही वीडियो के अंत में मैं कुछ विशेष उपाय भी बताता हूँ जिसके करने से महीने की सकारात्मकता में वृद्धि अवश्य होती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मिथुन है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। जहाँ से आपको ज़्यादा सूट करता है वहाँ से देखिए। टेक्निकली पॉसिबल नहीं है कि आप बोलें कि मेरी लग्न राशि मिथुन है और मेरी तो अलग राशिफल बनाइए, मेरी चंद्र राशि मिथुन है तो अलग राशिफल बनाइए, वो टेक्निकली पॉसिबल नहीं है। राशिफल पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन होता है, तो जहाँ से आपको ज़्यादा सूट करता है वहाँ से देखिए। व्यक्तिगत तौर पे मैं हमेशा कहता हूँ कि भारतीय ज्योतिष लग्न आधारित होती है, तो यदि आपको अपना लग्न ज्ञात है, पता है, कंफर्म है, वहाँ से देखिए। नहीं पता तो चंद्र राशि देखिए, और अदरवाइज जहाँ से आपको ज़्यादा सूट करता है वहाँ से देख सकते हैं। शुरू करते हैं इस अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल का सामान्य विश्लेषण के साथ। सर्वप्रथम हम लग्न भाव पर ही नजर डालेंगे। इस महीने लग्न में मंगल रहेंगे 20 तारीख तक। तो मंगल क्योंकि आपके लाभेश हैं और छठे भाव के स्वामी हैं, और मंगल उपचय भाव के स्वामी हैं, दोनों ही ये जो भाव हैं उपचय स्थान है, यानी कि जीवन को एक गति प्रदान होगी। इस महीने के शुरुआती भाग से ही आपके अंदर एक मोटिवेशन, एक ऊर्जा, एक सकारात्मकता रहेगी। ये जो मंगल है वो नीच अभिलाषी हैं, क्योंकि 20 अक्टूबर को नीच की राशि में चले जाएंगे, तो नीच के मंगल तो और भी पावरफुल हो जाते हैं, क्योंकि मंगल एक क्रूर ग्रह है। मंगल एक पाप ग्रह की श्रेणी में आते हैं। खैर पाप ग्रह कहना इतना अच्छा नहीं लगता, लेकिन क्रूर ग्रह की श्रेणी में हम मंगल को डाल सकते हैं। तो क्रूर ग्रह जब नीच का होता है तो उसकी जो एक प्रबलता है रिजल्ट देने की वो और बढ़ जाती है। और मंगल कैसा ग्रह है? मंगल एग्रेशन का ग्रह है, मंगल एक्शन का ग्रह है, मंगल इम्प्लीमेंटेशन का ग्रह है। तो इसलिए जब वो लग्न में होंगे और नीच अभिलाषी होंगे, यानी कि आपके अंदर वो क्षमता, सक्षमता, वो प्रेरणा और उत्साह देंगे कि हाँ मुझे बड़े-बड़े बदलाव लाने हैं, और ये महीना आप अवश्य वो बड़े-बड़े बदलाव ला पाएंगे। ग्रहों की राशि के परिवर्तन की तरफ हम बढ़े उससे पहले एक बहुत बड़ी चीज़ होगी, वो होगा ग्रहण का लगना। 2 तारीख को आपके चौथे भाव में सूर्य ग्रहण लगेगा।
सूर्य ग्रहण का प्रभाव मेरे हिसाब से जातक की कुंडली में छः महीने तक रहता है। ऐसा नहीं कि छः महीने तक प्रभाव रहता है, लेकिन आने वाले छः महीने की पटकथा, छः महीने की जो एक जर्नी होती है उसको तय कर दिया जाता है। जहाँ चंद्रमा या चंद्र ग्रहण का प्रभाव मानसिक रूप से, मानसिक दृष्टिकोण से बहुत होता है, सूर्य ग्रहण का प्रभाव आपके भौतिक दृष्टिकोण से बहुत होता है। और चौथे भाव में क्योंकि सूर्य है, सूर्य ग्रहण लग रहा है, तो फैमिली के इश्यूज़ को सॉल्व करने के लिए, अपने आप को इमोशनली स्ट्रांग करने के लिए, बड़े निर्णय को लेने के लिए, बड़े बदलाव को लाने के लिए, करियर से संबंधित कुछ बदलावों को लाने के लिए, करियर में गहनता से विचार करने के लिए और प्रॉपर्टी रिलेटेड कुछ इश्यूज़ को सॉल्व करने के लिए सूर्य ग्रहण का प्रभाव अच्छा रहेगा। लेकिन जिनकी कुंडली थोड़ी सी वीक है, क्योंकि चौथे भाव में सूर्य ग्रहण लग रहा है, तो इमोशनल लाइफ पे उनके थोड़ा सा नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ सकता है। इनसिक्योरिटीज़, घर में तनाव, अपने ऊपर से विश्वास की कमी, और क्योंकि सारे ग्रह मिलकर दसवें घर को देख रहे हैं तो कार्य क्षेत्र में थोड़ी सी सेंसिटिविटी, इमोशनल बहुत रहेंगे कार्य क्षेत्र में। ये सबके लिए नहीं होगा, लेकिन विशेषतः जिनकी कुंडली थोड़ी सी वीक है, कुंडली में बहुत बुरे दोष हैं या फिर दशा अंतर्दशा इस समय बहुत खराब चल रही है, उनके लिए ग्रहण थोड़ा सा संवेदनशीलता लेकर आ सकता है। लेकिन चौथे घर में क्योंकि ग्रहण लग रहा है तो अवश्य आपको अपने इमोशनल लाइफ को इम्प्रूव करने का मौका अवश्य ये ग्रहण देगा। ग्रहण को नेगेटिव नहीं समझना चाहिए। मैं हमेशा कहता हूं कि कुंडली में या ज्योतिष में कभी भी एक चीज़ को अच्छा या बुरा नहीं मानना चाहिए। अच्छा भी होता है, बुरा भी होता है। ग्रहण बुरा कैसे मान सकते हैं? जिस दिन ग्रहों के राजा और ग्रहों की रानी यानी कि सूर्य चंद्रमा साथ में है, उस दिन को बुरा कैसे मान सकते हैं? आ, जो ऐसा दिन है जहाँ पर साधनाएं होती हैं तो कुछ न कुछ विशेष होगा ना उस दिन में। आप देख लीजिए, बड़ी बड़ी तंत्र साधनाएं ग्रहण के दिन होती है, बड़े बड़े अनुष्ठान ग्रहण के दिन किए जाते हैं, तांत्रिक अनुष्ठान विशेषतः। तो क्यों? क्योंकि उस दिन की ऊर्जा होती है। हाँ, ऊर्जा ज़्यादा होती है, इसलिए उसको समझना इम्पोर्टेंट होता है। वक्री गुरु हो रहे हैं, मैं इस पर एक अलग से वीडियो बना ही चुका हूँ, इसलिए बहुत ज़्यादा टच नहीं करूँगा इस टॉपिक को। लेकिन वक्री गुरु का बारहवें घर में होना विदेश के कामों में सफलता देगा, क्योंकि वक्री ग्रह स्ट्रांग हो जाता है और शुभ ग्रह अगर वक्री होता है तो और भी फलकारी हो जाता है। जॉब चेंज का मौका देंगे आपको, क्योंकि बारहवें घर में है, और बिजनेस में भी बड़े बदलाव लाने का मौका मिलेंगे देंगे। और क्योंकि चौथे घर को देख रहे हैं तो फैमिली में अगर कुछ इश्यूज चल रहे थे तो उनको सॉल्व करने का, कॉम्प्रोमाइज़ करने का, प्रॉपर्टी के इश्यूज़ को कॉम्प्रोमाइज़ करने का अवश्य आपको फ़ायदा देंगे। छठे घर को भी देख रहे हैं, यानी कि लीगल चीज़ों को भी सॉल्व करने का मौका देंगे। और क्योंकि आठवें घर को भी देख रहे हैं तो ज्ञान प्राप्ति का और अपने जीवन में जो अनिश्चितताएं चल रही हैं उनको समझने का, उनको सॉल्व करने का भी मौका देंगे।
राशि परिवर्तन से स्टार्ट की तरफ अब चलते हैं। बुध का सबसे पहला गोचर होगा इस महीने का और वो होगा 10 अक्टूबर को, और बुध आपके पंचम भाव में आ जाएंगे और यहाँ पर बुध क्या है वो आपके लग्नेश है। तो एक तो उच्च कोटि का राजयोग बना क्योंकि लग्न के स्वामी पंचम में आ गए, और यहाँ पर ये लक्ष्मी नारायण योग भी है, कुछ दिन का ही होगा लेकिन ये क्रिएटिविटी, धन प्राप्ति, इन सब के लिए बहुत अच्छा है। लग्नेश और पंचमेश साथ में, यानी कि क्रिएटिविटी, पैसा कमाने के आइडियाज़, और ये क्योंकि शुक्र बारहवें घर के भी स्वामी है तो विदेश से लाभ मिलेगा। और ये जो ग्रहण ने थोड़ी सी अनिश्चितता क्रिएट करी होगी, जैसे ही बुध आपके पंचम भाव में आएंगे वो चीज़ें ठीक होंगी। ये लक्ष्मी नारायण योग है, यानी कि आपको धन प्राप्ति के नए अवसर भी प्राप्त होंगे, नए आइडियाज़ भी आएंगे और अपने बुद्धिमत्ता के दम पर भौतिक संपन्नता प्राप्त करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। और ओवरऑल क्योंकि ये भाव नवम से नवम है और यहाँ पे दो शुभ ग्रहों का होना जीवन में भाग्य का साथ भी देता है। तो यहाँ पे भले ही दोनों की युति 3 दिन की है, 4 दिन की है, लेकिन भाग्य का साथ आपको भरपूर मिलेगा, एक सकारात्मकता आएगी, धर्म के या धार्मिक कार्य करने का भी मौका आपको प्राप्त होगा। इसके बाद शुक्र का गोचर होगा और शुक्र छठे घर में चले जाएंगे। मैं कई बार बताता हूँ, जो रेगुलर वीडियोस देखते हैं उनको पता ही होगा कि मेरे हिसाब से एक मात्र ऐसा भाव जहाँ पे शुक्र क्षीण हो जाते हैं, उनकी उनकी जो क्षमता है वो कम हो जाती है, उनकी शुभता कम हो जाती है, वो मेरे हिसाब से छठा भाव है। काल पुरुष की कुंडली में छठे भाव में नीच के हो जाते हैं और छठा भाव क्योंकि एक थोड़ा सा उग्र श्रेणी का भाव भाव है और शुक्र क्या है वो सौम्यता है, शुक्र शुभता है, तो वो छठे भाव की उग्रता को नहीं झेल पाते, इसलिए यहाँ पे क्षीण हो जाते हैं। क्योंकि वो आपके बारहवें घर के स्वामी हैं तो विपरीत राजयोग अवश्य बना रहे हैं, लेकिन जो उनका अपना कारकत्व है, यानी कि जीवन में सौम्यता, जीवन में शुभता, जीवन में पारिवारिक सुख, वैवाहिक सुख, उन पर इसका नेगेटिव प्रभाव पड़ेगा। वैवाहिक जीवन में कष्ट कलेश आएंगे, इंटीमेसी की प्रॉब्लम रहेगी और ओवरऑल जीवन को थोड़ा सा एंजॉय कम कर पाएंगे, जीवन में भोग की कमी हो जाएगी, सब कुछ होते हुए भी एक नीरस सा जीवन लगेगा। ये शुक्र का प्रभाव छठे घर का होता है। कई कुंडलियां हैं मेरे पास, पैसा है, शुक्र छठे घर में है, पैसा है, बहुत पैसा है, लेकिन जीवन में कोई रस नहीं बचा, नीरस जीवन है। तो वो शुक्र क्या है ना, शुक्र जीवन का रस है। मैं कई बार बताता हूँ कंसल्टेशन में भी या वीडियो में कई बार शेयर करता हूँ कि केवल धरती पर वही व्यक्ति जीवन का आनंद लेने आए जिसका शुक्र अच्छा है, बाकी केवल रैट रेस का हिस्सा बन के रहते हैं। आप देख लीजिए अपने आसपास कितने लोग जीवन को एंजॉय करते हैं, पैसा जमा करते रहते हैं, चलते रहते हैं, देखते रहते हैं दूसरा क्या कर रहे हैं। एंजॉय कितने लोग करते हैं? बहुत कम। एंजॉय अपने जीवन को वही व्यक्ति कर सकता है जिसका शुक्र बली है, शुक्र प्रबल है, क्योंकि शुक्र के बिना भोग नहीं है। धन तो बृहस्पति भी देंगे, धन तो राहु भी देंगे, उसको एंजॉय कौन करवाएगा? वो केवल शुक्र ही करवा सकते हैं। इसलिए शुक्र जब छठे घर में आते हैं तो जीवन थोड़ा सा नीरस हो जाता है। इसके बाद सत्रह को सूर्य और बीस को मंगल का राशि परिवर्तन होगा, दोनों ही नीच के हो रहे हैं। अब ये भी एक विशेष प्रभाव डालेगा। सूर्य सत्रह को और मंगल बीस को। पहले सूर्य महाराज की बात कर लेते हैं, क्योंकि तीसरे घर के स्वामी है, उनका पंचम भाव में आना, नीच का होना मिश्रित प्रभाव देगा, क्योंकि वो लग्नेश के साथ है। थोड़ा सा आपको अपनी ऊर्जा पर कंट्रोल करना पड़ेगा, क्योंकि वो नीच के भी हो रहे हैं, तीसरे घर के स्वामी भी हैं और लग्नेश के साथ भी हैं। नीच ग्रह बुरा नहीं होता, मैं कई बार बताता हूँ, लेकिन नीच क्यों कहते हैं उसको, कुछ तो प्रभाव होगा ना। शास्त्रों को समझना पड़ता है, ऐसा नहीं कि जो लिख दिया वही चीज़ आपने अप्लाई कर दी कि नीच का ग्रह है तो बुरा है। मैं कई बार लोगों को समझाने की भी कोशिश करता हूँ कि जैसे फॉर एग्जाम्पल शनि अगर नीच के हैं, शनि नीच के कब होंगे, शनि कब नीच के होंगे, जब वो मेष में होंगे, तो ढाई साल के लिए शनि नीच के रहेंगे, यानी कि जिसके ढाई साल में करोड़ों लोग पैदा होंगे उन सबके शनि नीच के होंगे, तो सबका जीवन खराब नहीं हो सकता। ज्योतिष जो आजकल चल रहा है कि कुछ भी बनाकर डाल दिया, वैसा नहीं होता ज्योतिष। नीच का ग्रह प्रभावशाली होता है, अच्छा होता है, लेकिन कहीं ना कहीं नीचता आती है। कहाँ पे आएगी? पंचम भाव थॉट प्रोसेस का है और तीसरा भाव काम त्रिकोण का भाव है। इच्छाएं गलत प्रकार का स्वरूप ले सकती है, गलत स्वरूप ले सकती है और फिर गलत इच्छाओं के कारण गड़बड़ में पड़ सकते हैं। तो अपनी इच्छाओं को, क्योंकि ये काम त्रिकोण का भाव है और उसका स्वामी, और तीसरा भाव इच्छाओं की जागृति होता है, ये पूर्णता होती है, ये जागृति होती है। तो तीसरे भाव से जो इच्छाएं जागृत होती हैं उसके स्वामी ही अगर नीच के हो गए, वो भी पंचम में लग्नेश के साथ, गलत इच्छाएं, गलत प्रकार की इच्छाएं, वासनाएं, वासना को केवल शारीरिक नहीं समझना चाहिए। जो भी चीज़ हम अपने ज़रूरत से ज़्यादा प्राप्त करने के इच्छुक हो जाते हैं वो वासना ही है, और वासनात्मक चीज़ें अधिकतम कुछ ना कुछ नेगेटिव दे के जाती हैं। तो अपनी वासनाओं पर थोड़ा सा कंट्रोल करिएगा और अपने विचारों पर भी कंट्रोल कीजिएगा। किसी के बारे में बुरा मत सोचिएगा और कंपैरिजन्स मत कीजिएगा, क्योंकि कंपैरिजन्स करेंगे आप और उसका बुरा प्रभाव मानसिकता पर पड़ेगा। मंगल के गोचर की तरफ चलते हैं। मंगल 20 तारीख को आपके दूसरे घर में आ जाएंगे। अब मंगल आपके लिए लाभेश हैं और दूसरे घर में आ रहे हैं। मैं हमेशा कहता हूँ कि नीच का ग्रह आज के टाइम में उतना पैसा दे सकता है जितना उच्च का ग्रह नहीं दे सकता, और ये तो उच्च कोटि का धनयोग अपने आप बना रहे हैं। फिर से कहूँगा, जो मेरे रेगुलर वीडियोस देखते हैं उनको पता होगा, लाभ स्थान का धन स्थान से, धन स्थान का लाभ स्थान से कुछ भी योग होता है तो धन योग बनता है बहुत स्ट्रांग। तो लाभेश ही आपके धन स्थान में है, वो भी नीच के, पैसा तेज गति से आएगा। जो दो नंबर से पैसा कमाते हैं, हिडन सोर्सेस ऑफ जिनके इनकम है, उनके लिए तो ये और भी फलकारी रहेगा। ध्यान ये देना है कि नीच के मंगल अष्टम से शनि को देखेंगे, अष्टम दृष्टि से, ये विस्फोटक योग होता है।
आ, पैसों का घमंड आएगा, वाणी में उग्रता आएगी, वाणी स्थान, वाणी में नीचता आएगी। मैंने कहा ना नीच कहीं तो कोई ये प्रभाव देगा, ये वाणी का स्थान है, वाणी में नीचता, लोगों को नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे, लोगों को आ, दबाने की कोशिश करेंगे, आपकी वाणी में कटुता आ सकती है। एक्चुअली मिथुन वाले जो जातक होते हैं वैसे बुरा नहीं बोलते, वो आ, उनको बोलना पसंद होता है लेकिन बुरा बोलते नहीं, बल्कि ऐसा नहीं, लेकिन अब यहाँ पे प्रभाव है तो अपनी वाणी पे कंट्रोल, क्योंकि मिथुन का प्रॉब्लम क्या होता है, कभी कभी बहुत जल्दी बोल जाते हैं और बिना सोचे बोल जाते हैं। मैं हमेशा बोलता हूँ इमेच्योरिटी झलकती है, वो भले ही अट्ठारह के हो या चालीस के, इनके इनके व्यक्तित्व में थोड़ी इमेच्योरिटी झलकती है, ज्ञान भले ही हो इमेच्योरिटी होती है। तो बोलने से पहले बहुत सोचिएगा क्योंकि वाणी के कारण प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा, ये मंगल दोष स्टार्ट हो गया। मैं हमेशा बताता हूँ कि दूसरे भाव का मंगल भी मंगल दोष होता है और वो भी बहुत उच्च कोटि का। आ, कई जगह ये चीज़ें प्रचलन में नहीं है, स्पेशली नॉर्थ इंडिया में, और स्पेशली जो आजकल सॉफ्टवेयर आ रहे हैं आ, उसमें मंगल दोष नहीं दिखाया गया दूसरे घर में, और कई लोगों को पता भी नहीं होती ये चीज़। और प्रॉब्लम तो ये आजकल लोग अपने आप ही सॉफ्टवेयर से कुंडलियाँ बनाना शुरू कर देते हैं कि गुण मिलेगा, और गुण मिल पे गुण मिलने में ही शादियाँ हो जाती हैं। बहुत विडंबना वाली चीज़ है कि गुण मिलान तो सबसे पहली एक सीढ़ी होती है कि हाँ भाई गुण ठीक मिल रहे हैं, उसके बाद दुनिया भर की चीज़ें देखनी होती हैं शादी अगर करनी है तो। खैर वो अलग टॉपिक है। तो यहाँ पे मंगल नीच के हो गए तो वैवाहिक जीवन पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्योंकि वैवाहिक जीवन में इश्यूज आएंगे, उस पर हम बात करेंगे जब हम वैवाहिक जीवन के श्रेणी में जाएंगे। एक और गोचर होगा महीने के अंत में, इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वो आपके लग्नेश है यानी कि बुध, और वो आपके छठे भाव में चले जाएंगे। कोई लीगल केस अटक रहे थे पूर्ण होंगे, लीगल केसों में केसेस में सफलता मिलेगी। और उपचय भाव में गए हैं लग्नेश, ये बहुत अच्छा होता है क्योंकि एक एंथुसियाज्म बढ़ जाता है। और ये बुध जो है वो यहीं पे रहने वाले हैं बहुत लॉन्ग टर्म तक, साल के अंत तक, तो यहाँ से हिलने नहीं वाले। यानी कि ये साल का जो अंतिम भाग है जाते जाते आपके अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ाकर जाएगा। हाँ ये वक्री भी हो जाएंगे लेकिन वो बात की बात है, लेकिन एटलीस्ट अक्टूबर के महीने में उसके अंत तक तो अंत आते आते आपके जीवन में एक उत्साह अवश्य देके जाएंगे और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, कंपटीशन के लिए बहुत अच्छा है। तो ओवरऑल महीना बुरा तो नहीं है, आ, बस ये ध्यान आपको देना है कि जो भी मैंने कुछ नेगेटिव चीज़ें कही, मंगल की हो बाकियों की हो, उनका ध्यान दीजिएगा। बाकी ग्रहों की एक बार थोड़ा सा नज़र डालें तो राहु दसवें घर में बने रहेंगे बहुत टाइम तक। शनि वक्री अवश्य है लेकिन वो मार्गी होने की तरफ जा रहे हैं, तो क्योंकि भाग्य स्थान में बैठे हैं तो धीरे धीरे करके भाग्य जो एकदम विलुप्त सा हो गया था, गायब सा हो गया था, वो वापस आपका साथ देगा। और क्योंकि महीने के अंत में वो आपके लग्नेश को भी देखेंगे, यानी कि महीने के अंत में कुछ बड़ा डिसीजन लेने का मौका मिलेगा। विशेष प्रेडिक्शन, पहले पॉजिटिव चीज़ों की बात करते हैं। आ, सबसे पहला, बहुत ऑर्गेनाइज रहना शुरू कर देंगे। जैसे जैसे समय जाएगा अपने आप को ऑर्गेनाइज कर लेंगे। सरकारी कोई बाधाएं दूर हो सकती हैं, भाग्य का साथ मिलेगा। हेल्थ पर फोकस कर पाएंगे, करने की कोशिश करेंगे। आप आप में से कई लोग मिथुन वाले इस महीने अपनी हेल्थ को लेकर बहुत कॉन्शियस रहेंगे और नेसेसरी बदलाव करेंगे। शारीरिक क्षमता भी बढ़ती हुई दिख रही है क्योंकि आप कॉन्शियसली उस पर एफर्ट लगाएंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि एक सकारात्मक सोच रहेगी, सकारात्मक रवैया रहेगा। जीवन के इम्बैलेंस को बैलेंस मिलाने की कोशिश करेंगे। ज्ञान अर्जित करने का महीना है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा बड़े लोगों से। सलाह आपको अच्छी मिल सकती है। फैमिली के लिए कुछ अच्छा कर पाएंगे। लक्ष्मी अवश्य घर में आएगी। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि ये महीना थोड़ा कॉन्शियसली आपको राइज करेगा। कारण क्या है कि शुरू महीना चौथे भाव में ग्रहण लग जाएगा और चौथा भाव मोक्ष का होता है। और मैं हमेशा कहता हूँ कि मोक्ष को सीधा उससे रिलेट नहीं करना चाहिए कि आपको मोक्ष मिल गया। मोक्ष बहुत बड़ी चीज़ है। कलयुग तो अभी स्टार्ट ही हुआ है, तो बार बार जन्म लेने पड़ेंगे, सारे काटने पड़ेंगे। आ, इतना ईजी नहीं होता। आप अपने कर्म, हम हम सब कलयुग में पैदा हुए यानी कि कुछ ना कुछ तो बुरे कर्म करके आए ही थे, वरना तो जो जो भी पवित्र आत्माएं थी वो तो निकल गई थी पहले ही। हम सब जितने भी हम कलयुगी हैं, हम पापी ही हैं, तभी तो हम कलयुग में जन्म लिया हमने। तो आ, उसको मोक्ष से नहीं जोड़ना चाहिए, लेकिन क्योंकि चौथे भाव में आ, आपके एक ग्रहण लगा था तो अपने कॉन्शियस को क्लियर करने के लिए बहुत अच्छा ये महीना आपका रहेगा। नेगेटिव कुछ चीज़ें, ज़्यादा अपने आप को लोगों के साथ इन्वॉल्व करेंगे ना तो प्रॉब्लम होगी। आप कुछ ऐसी चीज़ें बोल दें, जैसे मैं मंगल की बात करी, तो सीमित रखिएगा अपने आप को, अदरवाइज प्रॉब्लम होगी। बदलाव बहुत सारे आएंगे, लेकिन कभी-कभी आप समयबद्ध तरीके से उनको नहीं कर पाएंगे क्योंकि दो ग्रह वक्री हैं, तो हो सकता है आपके प्लानिंग में कुछ गड़बड़ या डिले हो जाए, तो उस पर ध्यान काफ़ी दीजिएगा। और एक चीज़ अवश्य कहूँगा, व्यंग्यात्मक मत होइएगा इस महीने, क्योंकि उसका प्रभाव negative career, business, finance, love life, married life, हर चीज़ पर पड़ेगा। तो व्यंग्यात्मक गलती से भी सकरा जो सैटारिटिकल या सरकास्टिक ऐसे कमेंट जो होते हैं व्यंग्यात्मक, वो मत मारिएगा किसी के ऊपर भी, अदरवाइज उसका थोड़ा सा बुरा प्रभाव आपके जीवन पर पड़ सकता है। वाणी पर आपको बहुत ध्यान इस महीने अवश्य देना ही पड़ेगा। आ, करियर की तरफ चलते हैं। करियर के लिए वैसे तो महीना ठीक ठाक है, लेकिन शुरुआती जो भाग है वहाँ पे थोड़ा केयरफुल रहिएगा। कारण क्या है, सूर्य ग्रहण लग रहा है आपका चौथे भाव में। अब यहाँ से जो सारे ग्रह ग्रह जो ग्रहण युक्त हैं, ये सारे ग्रह कहाँ देखेंगे, दसवें घर को।
और दसवां घर क्या है? करियर का भाव है। और इस महीने दसवें घर के स्वामी भी वक्री हो रहे हैं, तो वो स्ट्रांग तो हो रहे हैं, लेकिन वो जो ट्रांसफॉर्मेशन फेज होता है वो संवेदनशील है, उसमें ग्रहण भी लग रहा है, वक्री भी हो रहे हैं। तो शुरुआती भाग जो है महीने का वो करियर में गड़बड़ हो सकती है, स्पेशली जिनके इस समय इमोशनल लाइफ में प्रॉब्लम चल रही हैं, उनका एक डायरेक्ट नेगेटिव इम्पैक्ट करियर पे पड़ सकता है। क्योंकि और होता भी है, अगर हम इमोशनली अब घर में दिक्कतें चल रही है, घर में कलेश चल रहे हैं, तो वो व्यक्ति ऑफिस में जाके वैसे भी अच्छा काम नहीं कर पाता, या एक उसके जो भी एफर्ट्स होते हैं उसमें दिखता है कि हाँ और कि उसमें कोई ना कहीं प्रॉब्लम आ रही है। वहीं एक व्यक्ति जिसके घर में खुशियां हैं उसका हर चीज़ पर एक अच्छा प्रभाव दिखता है, वो अपने काम में भी निपुण रहेगा, बाकी एक्टिविटीज़ में भी अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे जिनकी फैमिली लाइफ अच्छी नहीं चल रही उनके लिए बहुत संवेदनशील टाइम हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी इमोशनल लाइफ डिस्टर्ब्ड है और चौथे घर में ग्रहण लग गया, यानी कि घर का सपोर्ट भी नहीं मिलेगा और इमोशनल लाइफ का इम्पैक्ट करियर पर पड़ सकता है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा जिनके कार्यक्षेत्र में, जिनकी जॉब में, मतलब जिनके ऑफिस में दिक्कत चल रही है कि ले ऑफ्स वगैरह चल रहे हैं, तो उनको महीने के शुरुआती भाग में बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा। दसवें घर के स्वामी गुरु वक्री हो जाएंगे और वो भी बारहवें घर में, तो अगर विदेश में जॉब ढूंढ रहे हैं तो अच्छा टाइम है, विदेश में जॉब करते हैं तो अच्छा टाइम है, और जॉब चेंज करना चाहते हैं क्योंकि बारहवां भाव अंत भी दिखाता है तो उसके लिए भी अच्छा टाइम है। और क्योंकि यही गुरु आपके छठे भाव को भी देखेंगे, जो आपका अर्थ त्रिकोण है, करियर का एक भाव होता है, तो क्योंकि वक्री है यानी कि अपने करियर में प्रैक्टिकल होने का आपको मौका काफ़ी मिलेगा। आ, बाकी ग्रहों का की भी बात कर लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि उनका इम्पैक्ट भी रहेगा आपके करियर में। आ, शुक्र तेरह को यहाँ पे आ जाएंगे और बुध दस को यहाँ पे आ जाएंगे। क्योंकि बुध लग्नेश हैं, उनका दसवें से अष्टम में आना यानी कि दस तारीख के आसपास आपके करियर में कुछ बदलाव आ सकते हैं, या तो डिपार्टमेंटल चेंज हो सकता है या फिर आपको कोई नया कार्यभार दिया जा सकता है, कोई एडेड रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा सकती है। और शुक्र का छठे घर में आना, हाँ यहाँ पे थोड़ा केयरफुल रहना पड़ेगा। तेरह तारीख को यहाँ पे आ गए, भयंकर ऑफिस पॉलिटिक्स, भयंकर मतलब कि आपको पता ही नहीं चलेगा कौन आपके विरुद्ध है कौन आपके साथ में है। जो अपने भी लगते थे या फ्रेंड्स थे वो भी आपके विरुद्ध होंगे और भयंकर, जैसे मैंने कहा ना, ऑफिस पॉलिटिक्स होगी यहाँ पर, क्योंकि शुक्र का छठे घर में आना यानी कि परिस्थितियाँ बहुत आ, बहुत अनसर्टेन हो जाती हैं कार्यक्षेत्र में, वो और मेनली उसका कारण ऑफिस पॉलिटिक्स ही होता है। बाकी जो और गोचर हैं इस महीने, वो है मंगल और सूर्य का, और उनका भी थोड़ा बहुत इम्पैक्ट रहेगा। सूर्य क्योंकि पंचम में आ जाएंगे जो दसवें से अष्टम है, यानी कि बॉसेस से थोड़ी प्रॉब्लम, और क्योंकि नवम से नवम है और यहाँ पे सूर्य नीच के हो गए और सूर्य क्या है बॉसेस के कारक, तो सत्रह तारीख के बाद बॉसेस से ईगो क्लैशेस, और बॉसेस आपके कामों में गलतियां निकालेंगे ढूंढ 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 के। एक तो होता है कि दिख गई कि गलती है, एक होता है वो माइक्रोस्कोप लेकर पड़ गए पीछे कि हाँ कुछ ना कुछ तो गलतियां निकालनी ही है, वही आपके बॉसेस करेंगे सत्रह तारीख के बाद। और मंगल का धन स्थान में आ जाना धनादि के लिए तो अच्छा है, लेकिन क्योंकि वो भी अर्थ त्रिकोण है, आपके बहुत आर्ग्यूमेंट्स बीस तारीख के बाद हो सकते हैं। बीस को गोचर होगा मंगल का, बीस तारीख के बाद थोड़ा सा वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, अदरवाइज कार्य क्षेत्र पे बुरा प्रभाव पड़ सकता है। मंगल नवम भाव को अष्टम दृष्टि से देखेंगे, जहाँ पे शनि बैठे हैं नवमेश। बॉसेस से ये भी दिखा रहा है, ये भी दिखा रहा है, बॉसेस से बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती है, मतलब कि ना एक प्रकार के आपके जो बॉसेस हैं वो इस महीने आपके दुश्मन से बन जाएंगे, वो पीछे पड़ जाएंगे। मतलब कि जैसे मैंने कहा कि माइक्रोस्कोप लेके ढूंढा करेंगे, हाँ ये गलती हो गई, ये गलती हो गई, जो कि इतनी बड़ी गलती होगी नहीं, अब बाकी कोई करे तो छोड़ देंगे, लेकिन आपके पीछे तो माइक्रोस्कोप लेके पड़ेंगे। तो थोड़ा सा बॉसेस से बच के रहिएगा, बना कर रखिएगा। विशेष प्रेडिक्शन, पहले अच्छी चीज़ों की बात कर लेते हैं। अपने टैलेंट को दिखाने का मौका मिलेगा। अगर शांत रह पाए और करियर पे फोकस कर पाए तो गलतियां कम होंगी और अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। जॉब चेंज के योग हैं इस महीने, स्पेशली नौ तारीख के बाद से। आ, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि अपनी कमियों को थोड़ा बहुत पहचान पाएंगे। आत्ममंथन का महीना होते ही जब चौथे घर में ग्रहण लगता है तो। और इस सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि अगर आप थोड़ा बदलाव लाना चाहते थे करियर में, मैं ये नहीं कह रहा जॉब चेंज, वो तो मैंने कह ही दिया है, लेकिन जैसे आप कुछ नया सीखना चाहते थे अपने करियर में या फिर थोड़े से अपने स्किल एनहांस करना चाहते थे, तो उसके बारे में आगे कैसे बढ़े। मैं ये नहीं कह रहा कि इसे मैंने कर लेंगे वो, लेकिन आपको कोई नया कोर्स करना है, कुछ पढ़ना है, कुछ सीखना है, तो उसकी पहले प्रिपरेशन तो करनी पड़ेगी, सर्च तो करना पड़ेगा। वो रिसर्च के लिए महीना काफ़ी आपका अच्छा है। नेगेटिव, कभी कभी आपको लगेगा कि कंट्रोल आपके हाथ में है ही नहीं, मतलब कि चीज़ें जो परिस्थितियाँ वो एकदम आउट ऑफ हैंड्स कभी कभी हो सकती हैं इस महीने। थोड़ा सा आपका मजाकिया रवैया, व्यंग्यात्मक कमेंट्स, ये भी तंग कर सकते हैं आपको। और सही टाइम पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू ना रख पाना, ये भी तंग करेगा। तो इसलिए मैं बुरा महीना तो नहीं कहूँगा, लेकिन थोड़ा सा सेंसिटिव अवश्य है। चलते हैं व्यापार यानी कि बिजनेस की तरफ। आ, आ, सबसे पहले तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि सप्तम से दसवें में ग्रहण लग रहा है। कौन सा ग्रहण? सूर्य ग्रहण। तो सूर्य का जब लेना देना आ गया यानी कि सरकार आ गई, तो सरकारी कार्य और सप्तम से दसवां यानी कि सरकारी कार्यों के कारण रुकावटें, सरकारी बाधाएं, सरकारी कार्यों के कारण प्रॉब्लम्स, सरकारी इश्यूज, टैक्स अथॉरिटीज़, ये सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। फॉर एग्जांपल आपका कुछ बड़ा कार्य है, फॉर एग्जांपल आपका रियल एस्टेट का कार्य है, कंस्ट्रक्शन का कार्य है, अचानक से एनजीटी का नोटिस आ गया, कार्य रोको, या बहुत चीज़ें होती है। कभी-कभी जो बड़े स्केल पे जो बिजनेसेस होते हैं उनको सरकार से बहुत आ, उनका लेना देना होता है और कभी-कभी बाधाएं भी बहुत आती हैं। अब वो अलग बात है कि वो बाधाएं सॉल्व कैसे होती हैं, सही तरीके से होती हैं या दो नंबर से होती हैं, जो भी है, काफ़ी चीज़ें हैं हमारे देश में, हर हर देश में है करप्शन। ऐसा नहीं कि हमारे ही देश में, लोगों को लगता है हर देश में करप्शन है, क्योंकि it's human tendency to be corrupt, human he corrupt होते हैं। तो ऐसा नहीं होता कि करप्शन केवल इंडिया में है, कहीं पे नहीं है। uh, हमारा नेचर ही करप्ट है, तो करप्शन आ ही जाती है। तो यहाँ पर क्योंकि सप्तम से दसवें भाव में ये हो रहा है तो आ, सरकारी प्रॉब्लम से बच के रहेगा। कुछ सरकारी इश्यूज चल रहे हैं उनको महीने के शुरुआत में ही सुलझा लीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि 20 तारीख तक मंगल देखते रहेंगे सप्तम भाव को और वो लाभेश है और उनका देखना यानी कि लाभ आपको प्राप्त होगा। लेकिन वही मंगल आपके छठे घर के स्वामी भी हैं जो सप्तम से बारहवां है, तो ये दिखा रहा है कि कोई लीगल कॉम्प्लिकेशन और खर्चे दोनों ही बढ़ेंगे। मंगल मशीनरी के कारक है और वो नीच अभिलाषी हैं, तो या तो महीने के शुरुआत में या 20 तारीख के बाद मशीनरी पर कोई बड़ा खर्चा हो सकता है, तो उससे भी बच के रहिएगा। अब थोड़ा सा ग्रहों के राशि परिवर्तन पर नज़र डाल लेते हैं। हाँ, सप्तमेश वक्री हो रहे हैं, स्ट्रांग हो रहे हैं, लेकिन वो भी बारहवें घर में, तो विदेश से पैसा आ सकता है, चेंजेस का मौका मिलेगा, फंडिंग इन्वेस्टमेंट का मौका मिलेगा। आपको फंड रेज करने हैं, आपको इन्वेस्टर्स चाहिए, मौका मिल सकता है, विदेश से मिल सकते हैं, लेकिन खर्चे आपके इस महीने बिजनेस में बहुत बढ़ेंगे। ग्रहों के गोचर की बात करते हैं। शुक्र तेरह को यहाँ पे आ जाएंगे और बुध दस को यहाँ पे आ जाएंगे, क्योंकि बुध लग्नेश हैं, उनका सप्तम से ग्यारहवें में आना यानी कि बिजनेस में लाभ होगा, बिजनेस में आइडियाज आएंगे। लेकिन एट the same moment शुक्र का छठे घर में आना व्यर्थ के खर्चे बिजनेस में दिखाता है। और अगर आपका बिजनेस बहुत कॉम्पिटिटिव है तो अपने कॉम्पिटिटर से बच के रहेगा। कई बार होता है कि चलो नॉर्मल बिजनेस है आपका, ज़्यादा कॉम्पिटिटर्स नहीं है, उनको ये चीज़ समझ नहीं आएगी। लेकिन कुछ बिजनेसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे कॉम्पिटिशन बहुत होता है। फॉर एग्जांपल आप दिल्ली में कभी पराठे वाली गली में चले जाइए जहाँ पे सब लोग ही पराठे ही बेच रहे हैं, तो वहाँ पे कंपटीशन कितना होगा। वहाँ पे तो थोड़ी थोड़ी एज ही होती है कि किसी की चटनी अच्छी, किसी का अचार अच्छा। तो ये एग्जाम्पल के लिए मैंने दिया है। तो वैसे ही अगर आपका बिजनेस कुछ ऐसा है जहाँ पे कंपटीशन बहुत है तो थोड़ा सा केयरफुल रहने की आवश्यकता है, क्योंकि आपके कॉम्पिटिटर्स आपका नाम, आपका काम खराब करने की पूरी आ, पूरा पूरा प्रयास करेंगे। तो थोड़ा सा केयरफुल यहाँ पर रहने की आवश्यकता है।
इसके बाद जो दो गोचर होंगे उन पे भी थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं। सूर्य का होगा और मंगल का होगा। सूर्य सत्रह तारीख को पंचम में आ जाएंगे। पुनः क्योंकि नीच के हो रहे हैं तो सरकारी बाधाओं से तो बच के रहेगा। जो बिजनेस करते हैं हमारे देश में ना, उनको हमेशा ये सरकारी बाधाएं तंग करती है। कहने को है कि ईज ऑफ बिजनेस है, लेकिन जो कोई बिजनेस स्टार्ट करने जाता है करता है ना, उनको पता है कि आज भी हमारे देश में सरकारी बाधाएं बहुत हैं एक बिजनेसमैन के लिए, और वो जीएसटी से हो या बाकी छोटे छोटे लाइसेंस अप्लाई करने को। तो यहाँ पे दिख रहा है कि स्टार्ट करना हो बिजनेस या फिर बिजनेस चलाना हो, थोड़ा सा उसमें सरकारी बाधाएं आ सकती हैं। मंगल आपके दूसरे भाव में आ जाएंगे बीस तारीख को। ये बिजनेस के लिए ऐसा बुरा नहीं होगा। कारण क्या है कि सप, आ, सप्तम से पंचम और लाभ स्थान, लग्न से लाभ, ये धन स्थान में जा रहे हैं तो ओवरऑल पैसा बढ़ेगा ही। लेकिन सप्तम से अष्टम में एक नीच का ग्रह, अपने आप ही कुछ गड़बड़ कर लेंगे, मतलब कि सब सही चल रहा होगा, या तो कुछ डिसीजन ले लेंगे ऐसा, कुछ किसी को बोल देंगे, झगड़ा हो जाएगा, गलत पैसे गलत जगह पैसा डाल देंगे, उसके कारण सीधा चलता हुआ बिजनेस आपका थोड़ा सा उसमें प्रॉब्लम आ सकती है। और मशीनरी पर इस महीने आपका खर्चा बड़ा होने वाला है, तो उसके लिए अपने आप को तैयार रखिएगा। विशेष प्रेडिक्शन, इस महीने डिटर्मिनेशन बहुत दिख रही है। इस महीने आप अपने डर पर काबू पाके आगे बढ़ पाएंगे। जो एक भावों में बहुत अनसर्टेनिटी या क्लैरिटी की कमी थी वो दूर होगा। अपने ऊपर विश्वास बढ़ेगा, लीडरशिप दिखा पाएंगे। यात्राओं के योग बन रहे हैं, कुछ यात्राएं आप करना चाहते थे बिजनेस में या बिजनेस के लिए, बिल्कुल कर पाएंगे इस महीने। भाग्य का साथ मिलेगा और बड़े चेंजेस लाने का मौका मिलेगा। नेगेटिव पुनः कहूँगा सीधा, आप, मैं तो आपको कहूँगा अगर सरकारी बाधाएं आ रही हैं, आपका बिजनेस ऐसा है जहाँ पे गवर्नमेंट का, अथॉरिटीज़ का बहुत इन्वॉल्वमेंट होता है, लेना देना होता है, उनसे डर होता है, तो बच के रहिएगा इस महीने। कभी कभी इम्पेशेंट हो सकते हैं, उसका एक नेगेटिव प्रभाव होगा। और खर्चे वैसे भी होंगे और आप खुद ही बहुत असीमित खर्चे और व्यर्थ के खर्चे करेंगे बिजनेस में, और कभी कभी बिजनेस पे एकदम कंट्रोल हट जाएगा आपका, तो इन सब चीज़ों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। चलते हैं इनकम इन्वेस्टमेंट एक्सपेंसेस की तरफ। इनकम के लिए तो महीना अच्छा है ही, मैंने बता ही चुका हूँ, मैंने बता ही दिया है। पहले तो लाभेश यहाँ पे रहेंगे लग्न में, उसके बाद वो धन स्थान में आ जाएंगे। ठीक है, महीना शुक्र भी तेरह तारीख तक अपने ही राशि में रहेंगे, लक्ष्मी स्थान में रहेंगे, और फिर बुध लग्नेश लक्ष्मी स्थान में आ जाएंगे, तो महीना पैसों के लिए अच्छा है। आ, ये है कि क्योंकि शनि वक्री हो बैठे हुए हैं, गुरु वक्री हो जाएंगे, तो थोड़ा सा पैसे कमाने की जो इंटेंसिटी वो स्लो हो जाती है। इन्वेस्टमेंट की बात करें, शुरुआती दस दिन अच्छे नहीं हैं, बीच के दस दिन ओवरऑल अच्छे हैं, अंतिम दस दिन सबसे शुभ हैं। खर्चों की बात करें, आ, संतान अगर आपकी हैं, बच्चे हैं आपके, तो उनके कई कार्यों पर आपको बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा।
हो सकता है आप में से कुछ लोग धार्मिक यात्राओं पर इस महीने जाएं, उस पर खर्चा होगा। और यात्राएं इस महीने बहुत होंगी, छोटी भी छोटी यात्राएं, बड़ी यात्राएं सारे ही होंगी। इंटीरियर्स पर या घर के रखरखाव पर या घर में घर के सौंदर्यकरण पर कुछ खर्चा होता हुआ दिख रहा है। आ, कुछ आपका कोई अगर एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है या गांव में कोई मकान आदि है तो उस पर थोड़ा खर्चा होता हुआ दिख रहा है, या मे बी आप उसकी कोई कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करवाएं। अपनी सेहत पर, मैं ये नहीं कह रहा सेहत बुरी बहुत हो जाएगी, लेकिन आप में से कई लोग अपनी सेहत को इम्प्रूव करने पर इस महीने खर्चा करेंगे। जैसे आप में से कई लोग कोई सप्लीमेंट लेंगे या कोई जिम ज्वाइन करेंगे, कोई योग योग क्लासेस ज्वाइन करेंगे, एक वो चीज़ दिख रही है। और दूसरा, आप इन्वेस्टमेंट करेंगे इस महीने, थोड़ी बहुत लग रहा है कि आप में से कुछ लोग कहीं, मैं शेयर मार्केट आदि की बात नहीं कर रहा, हो सकता है प्रॉपर्टी या कुछ और चीज़ें जो थोड़ी सी स्पेकुलेटिव कम हो लेकिन जिनमें सेफ्टी ज़्यादा होती है। हो सकता है आप में से कुछ लोग गोल्ड खरीदें या कुछ और चीज़ें लें जो थोड़ा सा फिक्स्ड या फिर कहिए लेस लुक्रेटिव होती है लेकिन सेफ होती है, उस प्रकार की इन्वेस्टमेंट एफडी हो गया। आप में से कई लोग कुछ करेंगे इन चीज़ों को। ऑब्वियसली वो पैसा अगर कहीं फिक्स हो जाता है तो आपके कैश से कम हो जाता है, लेकिन एक प्रकार से वो भी खर्चे में हम डाल सकते हैं। तो इन सब चीज़ों पर ध्यान दीजिएगा। चलते हैं लव एंड रिलेशनशिप की तरफ। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चांसेस बहुत कम है, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि अगर थोड़ी सी संभावना बनती भी है तो डिले कर दीजिएगा, क्योंकि उसमें कुछ होगा नहीं, वो चीज़ें और वर्स हो सकती हैं। नए रिलेशनशिप को लेकर भी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कहूँगा मैं, बहुत ज़्यादा संभावना नहीं है। अगर चीज़ें आगे नहीं भी बढ़ रही तो इसमें चिंतित मत होइएगा। अब बात करते हैं उनकी जो रिलेशनशिप में ऑलरेडी है। पंचम में पहले तो शुक्र रहेंगे, वैसे तो अच्छे होते हैं वो, लेकिन वो शुक्र जो है वो बारहवें घर के स्वामी भी हैं। अगर रिलेशनशिप में इंटीमेसी की कमी है, फिजिकल कंपैटिबिलिटी की प्रॉब्लम है, तो वो इस महीने बहुत तंग करेगी, क्योंकि अगर वो इशू है तो वो ऑब्वियसली एक बड़ा इशू है। आज का टाइम पहले जैसा नहीं रह गया कि जो रिलेशनशिप में वो इंटीमेट नहीं होते या फिर फिजिकल इंटीमेसी उनमें नहीं होती होती है। आज का डेट, आज का टाइम बहुत चीज़ बदल चुकी है। आज लोग लिव इन में भी रहते हैं और वो आ, एक तरह से समाज ने स्वीकार भी आज कर लिया। आज से शायद पंद्रह साल पहले, बीस साल पहले लिव इन बहुत एक बड़ी चीज़ होती थी। आज की डेट में वो इतना बड़ा एक इशू नहीं रह गया। तो साथ में है तो इंटीमेसी तो होगी ही, लेकिन अगर वो प्रॉब्लम है तो उसके कारण दिक्कत बढ़ेगी। तो अगर वो इशू है पार्टनर्स के बीच में तो उसको एड्रेस कीजिएगा और उसको ठीक करने की कोशिश कीजिएगा। ये बातों में लगता है कि कोई बहुत बड़ी इशू नहीं है, लेकिन physical intimacy is the number one cause breakups के। फिजिकल इंटीमेसी की problem is the number one cause of divorces. तो अगर वो प्रॉब्लम है तो उसको बैठ के अगर जो भी इशू होता है, फिजिकल है, इमोशनल है, साइकोलॉजिकल है, जो भी है, दोनों के बीच में उसको बैठकर सॉल्व कर लीजिएगा, अदरवाइज वो प्रॉब्लम बढ़ती रहेगी।
ग्रहों की स्थिति की बात करें, अब अब क्या है कि वो प्रॉब्लम जैसे मैंने कहा ये थोड़ी सी दिख रही है। इसके साथ ही शुक्र तेरह तारीख को छठे घर में चले जाएंगे, तो वो और भी प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, क्योंकि शुक्र इन सब के कारक है और उनका छठे भाव में जाना, जैसे मैंने शुरू में कहा था, भोग की कमी लाता है। तो ये इवन फिजिकल इंटीमेसी एक भोग की चीज़ है, तो ये एक बड़ा इशू, एक बड़ा फैक्टर इस महीने रहेगा और ध्यान भी भटकेगा दोनों पार्टनर्स का। अच्छा, बुध का पंचम में आना भी फिजिकल इंटीमेसी के लिए अच्छा नहीं होता। बुध को हम ज्योतिष में नपुंसक ग्रह कहते हैं। आ, उसका सीधा यही मतलब होता है कि अगर बुध जैसे सप्तम में अगर बुध हो गए तो फैमिली लाइफ में यानी कि मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आती है इंटीमेसी की। तो ये महीना ये प्रॉब्लम्स दिख रही हैं और इशू ये बढ़ते जाएंगे। इसके बाद अगर बात करें सूर्य भी आ जाएंगे। अब सूर्य नीच के हो गए पंचम में, ये हो गया सत्रह तारीख को, तो यहाँ तक तो चीज़ें बहुत बिगड़ सकती हैं। और रही गई कसर कौन पूरी कर देंगे? मंगल। मंगल बीस तारीख को आ जाएंगे आपके दूसरे घर में, नीच के हो जाएंगे, तो दो नीच के ग्रहों का प्रभाव पंचम पर, तो प्रॉब्लम बहुत बढ़ सकती है। तो ये महीना रिलेशनशिप के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिख रहा। जहाँ महीने की शुरुआत लगेगा कि ऐसा कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, वहीं कई लोगों का इवन इस महीने के अंत तक आते आते इवन ब्रेकअप तक बात पहुंच सकती है। तो थोड़ा सा ध्यान अवश्य रिलेशनशिप में देना पड़ेगा। विशेष प्रेडिक्शन पुनः वही कहूँगा जो मैंने इंटीमेसी वाली बात करी, अगर प्रॉब्लम है उसको ध्यान से देखिएगा, सॉल्व कीजिएगा, पेशेंस दिखानी पड़ेगी, कॉन्फ्लिक्ट्स अवश्य होंगे लेकिन उनको सॉल्व जल्दी करना पड़ेगा। मन भटकेगा, ऐसा लग रहा है कि मे बी और ऑप्शंस भी हैं तो उसकी तरफ मन जा सकता है। आ, मैं यही कहूँगा कि अगर रिलेशनशिप बचाना है तो थोड़ा पास्ट और फ्यूचर को छोड़कर इस महीने में प्रेजेंट में रहिएगा और अपने पार्टनर को थोड़ा कंफर्टेबल फील कराइएगा, क्योंकि अगर ये चीज़ें नहीं हुई तो रिलेशनशिप कब बिगड़ जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इन सभी चीज़ों पर ध्यान देने की आवश्यकता बहुत ज़्यादा है। वैवाहिक जीवन की तरफ चलते हैं। थोड़ा मिश्रित ही है महीना। सबसे पहली बात कि सप्तम से दसवें में ग्रहण दोष लगेगा, ग्रहण लग जाएगा, दोष नहीं ग्रहण, ग्रहण लग रहा है, सूर्य ग्रहण। तो इन लॉस के कारण प्रॉब्लम हो सकता है, आपके लाइफ पार्टनर के करियर में महीने के शुरुआत में कोई दिक्कत आ जाए, फिर उसका इम्पैक्ट वैवाहिक जीवन पर रहेगा। सप्तमेश वक्री हो रहे हैं गुरु, मंगल दोष बना हुआ है और जब मंगल का गोचर होगा आगे चलकर तो वो फिर से मंगल दोष में ही कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि दूसरे घर का मंगल वो भी नीच का, और दूसरे घर का मंगल दोष तो बहुत स्ट्रांग होता है। और जैसा मैं हर बार कहता हूँ कि दूसरे घर का मंगल भी मंगल दोष होता है, कई जगह पे नहीं माना जाता है या फिर जब सॉफ्टवेयर में देखेंगे नहीं आता, लेकिन होता है, मंगल दोष दूसरे भाव का भी होता है। और इसके बाद हम बात करें तो आपका जो छठा भाव है वहाँ पर शुक्र का आ जाना, तेरह तारीख को शुक्र आ जाएंगे, वो वैवाहिक जीवन के कारक हैं, तो वो ऑलरेडी मैरिड लाइफ की जो शुभता है उसमें कमी लाएंगे। सूर्य का नीच का हो जाना सत्रह तारीख को, बुध भी यहाँ पे पहले ही आ चुके होंगे, तो सप्तम से ग्यारहवें में एक नीच का ग्रह का आना और सप्तम से अष्टम में एक नीच के ग्रह का आना और सप्तम से ग्यारहवें में एक नीच के ग्रह का देखना, यानी कि चीज़ें आगे बढ़ेंगी ही नहीं और लगेगा कि चीज़ें ठीक करने की कोशिश होगी, वो और बिगड़ती जाएंगी। तो ये महीना थोड़ा सा क्रिटिकल है, बहुत बुरा भी नहीं कहूँगा लेकिन ईजी महीना भी नहीं रहेगा। ऐसा महीना जहाँ पे आपको एफर्ट्स बहुत करने पड़ेंगे। विशेष प्रेडिक्शन, एक्सप्रेसिव रहिएगा, मन में कोई बात है, कुछ डिस्कस करना है करिएगा, लेकिन बातों को अधूरी मत छोड़िएगा। पार्टनर पे थोड़ा सा फोकस दीजिएगा, अच्छा टाइम बिताइएगा और झूठ मत बोलिएगा, मैनिपुलेट चीज़ों को मत कीजिएगा, तथ्यों को छुपाइएगा मत। ये अगर किया तो चीज़ें एकदम सामने आएंगी और वो पकड़ी जाएंगी और फिर उसका बुरा प्रभाव रहेगा। आ, आपको थोड़ा सा इस महीने अपने लाइफ पार्टनर को रिस्पेक्ट भी देनी है और उनको ये फील करवाना है कि आपका भी या उनका भी इतना ही योगदान है वैवाहिक जीवन में या घर में जितना आपका है, क्योंकि हो सकता है वो थोड़ा सा लेफ्ट आउट वो फील करें। और होता है कभी कभी, हम शादी के बाद, विवाह विवाह के बाद इतने बिजी सब हो जाते हैं कि वो कभी कभी अपने पार्टनर, भले ही लव मैरिज हो, कभी कभी अपने पार्टनर को डेलिबरेटली नहीं लेकिन परिस्थितियों के कारण उतना स्नेह नहीं दे पाते या फिर उतना टाइम नहीं दे पाते। तो इन सब चीज़ों पर ध्यान देना पड़ेगा और वाणी में अगर सौम्यता रखेंगे तो और भी अच्छा रहेगा। मंगल नीच के हो रहे हैं तो वाणी की सौम्यता तो परम इम्पॉर्टेंट आपके लिए इस महीने होने वाली है, तो इन सब पर ध्यान दीजिएगा। बहुत नेगेटिव तो नहीं है लेकिन ध्यान अवश्य देना पड़ेगा। चलते हैं स्टूडेंट्स की तरफ, एग्जाम से शुरू करते हैं। शुरुआती दस दिन अच्छे हैं लेकिन थोड़ा लेजीनेस से दूर रहेगा। बीच के दस दिन ठीक है, अगर आपने प्रिपरेशन करी है तो भाग्य साथ बिल्कुल देगा। अंतिम दस दिन भी ठीक है लेकिन यहाँ पर अगर आपके पास कोई गाइड है, कोई आपके सीनियर्स हैं जो आपको थोड़ा गाइड कर पाए तो उनकी गाइडेंस अवश्य लीजिएगा क्योंकि बहुत उपयोगी साबित होगी। वैसे अगर स्टूडेंट्स की बात करें, महीना ठीक ही है। पंचम में पहले शुक्र होंगे, ये अपने आप में शुभ होता है। फिर बुध भी आ जाएंगे, ये भी ठीक है। फिर आपके छठे भाव में शुक्र चले जाएंगे, और जो वैसे तो बहुत अच्छा प्रभाव नहीं देते लेकिन क्योंकि पंचमेश हैं और छठे में यानी कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में थोड़ी सफलता मिलेगी। पंचम पर मंगल का प्रभाव आ जाएगा जो कंपटीशन के कारक हैं, तो ठीक है महीना। लेकिन क्योंकि दो नीच ग्रहों का प्रभाव रहेगा पंचम में, सूर्य यहाँ पे सत्रह को आ जाएंगे और मंगल जब आपके दूसरे घर में आएंगे तो दृष्टि डालेगी डालेंगे पंचम पे, तो दो नीच ग्रहों का प्रभाव यानी कि जो ऊर्जा है वो आपको बहुत वासनात्मक भी कर सकती है। और ऑब्वियसली जब वासनात्मक ख्याल आते हैं तो पढ़ाई पर तो मन नहीं लगता, तो थोड़ा सा अपने अपना ध्यान दीजिएगा। और वासनात्मक ही नहीं, ध्यान थोड़ा सा भटक भी सकता है, बाकी चीज़ों में जा सकता है, तो उस पर थोड़ा सा नियंत्रण रखेंगे तो अच्छा है। विशेष प्रेडिक्शन, अपनी बुद्धिमत्ता पर और और विश्वास कीजिए। बुद्धिमत्ता है आप में लेकिन विश्वास कमी विश्वास की कमी है।
पुरानी चीज़ों पे मत जाइएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो बदलाव बहुत टाइम से लाने की सोच रहे हैं, इस महीने भी अगर सोचते ही रह जाएंगे तो फिर सोचते ही रह जाएंगे। जो भी आपने सोचा है कि चेंज करना है, वो करना है, बदलाव करना है, उस बदलाव को लाइए, उसको इम्प्लीमेंट कीजिए। उसके लिए इम्पोर्टेंट महीना है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि अपने आप से झूठ मत बोलिए, सत्यता रखिए कि आप सच में कर क्या सकते हैं, आपकी कैपेबिलिटी क्या है, उसको समझने की कोशिश कीजिए। सेहत की तरफ चलते हैं। इस महीने बारहवें घर में गुरु वक्री हो रहे हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्या क्या। हाँ, एक चीज़ है, क्योंकि चौथा भाव बहुत प्रभावित है, जिनको भी चेस्ट, लंग्स, हार्ट, सांसों से संबंधित कुछ भी रोग हैं, स्पेशली जिनको हृदय रोग है, उनको इस महीने बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। और जिनको नसों के रोग रहते हैं, हार्मोनल प्रॉब्लम रहती है और डायबिटीज़ है, आ, उनको भी इस महीने ज़्यादा परेशानी हो सकती है। विशेष सॉरी जो शुरुआती दस दिन है उसमें नेत्र विकार, कफ रोग और डायबिटीज़, बीच के दस दिन में स्किन डिसऑर्डर, नसों के रोग, आ, आपको हड्डियों के रोग तंग कर सकते हैं, लोअर बॉडी में दिक्कत रह सकती है, पुनः सांसों से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। और अंतिम दस दिन में गले के रोग तंग करेंगे, हड्डियों के रोग फिर से रहेंगे, इंडाइजेशन बहुत रहेगी, एसिडिटी बहुत रहेगी और बीपी की प्रॉब्लम जिनको है उनकी परेशानी बहुत बढ़ सकती है। उपाय की बात करते हैं, ये उपाय आपको एक एक बार ही करने हैं। सर्वप्रथम गणेश जी को दुर्वा, पंचामृत और घर घर में बने आटे के हलवे का भोग लगाएं और गणेश जी के सामने बैठकर ओम एक दंताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। महादेव का यानी कि शिवलिंग का दूध से और गंगा जल से अभिषेक करें, मिलाकर भी कर सकते हैं, एक के बाद एक भी कर सकते हैं। फिर महादेव के सामने ही बैठकर ओम कपालिने नमः, ओम कपालिने, कपाल से है, ओम कपालिने नमः मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है और किसी भी गौशाला में चारा की चारे की व्यवस्था करनी है। ये उपाय कर लेंगे, अवश्य आपके लिए अच्छा प्रभाव रहेगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।